Welcome to GK facts current में जानेंगे वीडियो के अंदर। देखिए, अभी जो है ईरान ने बनाई है सबसे तेज उड़ने वाली hypersonic missile, ठीक है। इस Missile को बनाने के बाद जब इसका, इसको लॉन्च किया गया, मतलब दिखाया गया, तो दुनिया कहीं ना कहीं इससे दहशत में आ गई है, ठीक है। लेकिन सबसे ज्यादा अगर कोई दहशत में आया तो वो America आया है, और ये बताया जा रहा है कि America भी दूर नहीं है। हालांकि America भी काफी जो एडवांस वाली जो मिसाइलें हैं उनका परीक्षण में लगा हुआ है, उनका परीक्षण चल रहा है, अभी ट्रायल में है। लेकिन उससे पहले ही जो है ईरान ने भी एक Missile बना दी जो कि काफी तेजी से उड़ने वाली Missile है, काफी तेज इसकी गति है। और ये कहा जा रहा है कि ये America के जो युद्धपोत हैं उनको अच्छे से तबाह कर देगा, यानी कि विमान, जो विमान वाहक पोत होते हैं उन्हें अच्छे से तबाह कर देगा। तो क्या है ये पूरा मुद्दा, कि, कितनी पावरफुल है ये hypersonic missile जिसका अभी निर्माण ईरान के द्वारा करा गया है, क्यों करा गया है, जो इनके स्टेटमेंट में था कि इन्होंने America को दिखाने के लिए करा गया। हालांकि इन्होंने 2020 में भी इस बात का स्पष्टीकरण करा था, मतलब इस बात को बोला था कि इन्होंने जो है ये मिसाइलें बना रहे हैं, जिसको America ने कहा था कि ये झूठ बोल रहा है, सॉरी माफ करिएगा, 2022 में कहा गया था। 2022 में ईरान की तरफ से कहा गया था कि उन्होंने एक और hypersonic missile बनाई है, जिसको America ने ये कह दिया था, खुलासा कर दिया था कि ये जो है एक तरीके से झूठ बोल रहा है। तो कहीं ना कहीं इसको दिखाने के लिए भी ईरान ने ऐसा किया है, ठीक है। तो पूरा मैं आपको इस hypersonic missile के बारे में बताने वाला हूं, बस आपको एंड तक जरूर देखना है। टॉपिक इंपॉर्टेंट है, एक दो नंबर का क्वेश्चन है जो कि आ सकता है, बाकी इंटरव्यू के लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। वीडियो जो है लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दीजिएगा। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। टेलीग्राम के साथ साथ आप हमें फेसबुक इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। क्लियर, चलिए स्टार्ट करते हैं और एक एक करके पॉइंटों को समझते हैं। देखिए अभी हुआ क्या है, ईरान ने ये दावा कर दिया है कि उसने लंबी दूरी तक मार करने वाली एक hypersonic missile विकसित करी है। ईरान की तरफ से ये दावा करा गया है कि भैया ईरान जो है उन्होंने कहा है कि हमारे देश ने एक ऐसी Missile का, एक, एक ऐसी Missile का निर्माण कर दिया है जो कि लंबी दूरी पर मार करने वाली Missile है, ठीक है। अब इनका जो फोकस है, इन्होंने जो बात पर अपना कहा वो इन्होंने ये भी कहा कि ईरानी अधिकारियों का ये कहना था कि भैया ये जो Missile है ये फारस की खाड़ी क्षेत्र में मौजूद America के किसी भी सैन्य ठिकाने में पहुंचने में सक्षम है, ठीक है। अब थोड़ा आप इस वाले सेकंड फोटो को देखिए और यहाँ पर जो लिखा हुआ है उसको देखिए, ठीक है। ये क्या कहते हैं कि ये वाला जो इलाका है ना, जिसे फारस की खाड़ी कहा जाता है, यहां तक पहुंचने पर, क्योंकि यहां पर क्या है, यहां पर America का ठिकाना है, यहां तक पहुंचने में भी इस Iran Missile ये सक्षम है, यहां से आएगी पूरा सक्षम है। यहां तक कि ये भी यहां पर कहा गया है कि इस Missile की रेंज में पूरा का पूरा इजराइल आ जाएगा। समझ रहे हो, आपको पता है ना ईरान और इजराइल दोनों एक दुश्मन है। तो इन्होंने ये भी कहा है कि इसकी जो Missile है ना उसकी दूरी पर, थोड़ा ध्यान से समझिए क्या कहा जा रहा है कि इस Missile की रेंज में पूरा का पूरा इजराइल आ जाएगा।
ठीक है, ये भी कहा जा रहा है। दूसरी तरफ से ईरान के इस्लामिक रेवोल्यूशन गार्ड्स कॉर्प्स के एयर स्पेस डिवीजन के कमांडर है अमीर अल हाजी जादे। इनका थोड़ा इनका नाम याद रखिएगा, ये आगे तक आपको सम, समझ में आएगा इनके बारे में। हाजी जादे ये बताते हैं, ये कौन है दोबारा सुनिए, ईरान के इस्लामिक रेवोल्यूशन गार्ड्स कॉर्प्स के एयर स्पेस डिवीजन के कमांडर हैं ये, ठीक है। ये कहते हैं अमीर अली हाजी जादे इनका नाम है। ये कहते हैं कि नई hypersonic missile जो हम विकसित विकसित करी है ये 1650 किलोमीटर की दूरी पर स्थित लक्ष्य को मारने में सक्षम है, यानी कि कहीं ना कहीं इजराइल इसमें मारा जा सकता है। ये भी इन्होंने एक तरीके से यही स्पष्टीकरण किया। जब इन्होंने कहा भैया हमारी इस रेंज में पूरा इजराइल आ जाएगा तो जाहिर सी बात है, और ये फारस की खाड़ी तक ये Missile की रेंज है तो कितनी लंबी है आप समझ सकते हैं। हाजी जादे ने दावा करते हुए कहा है कि इस Missile का इस्तेमाल कर कर ईरान अब 2000 किलोमीटर की दूरी पर America विमान वाहक पोतकों को निशाना बनाने में सक्षम है। यानी कि इनकी ये Missile करीबन 2000 किलोमीटर की दूरी पर जितने भी अमेरिकी अमेरिकी वाहन पोतक खड़े हैं उनको निशाना बनाने में सक्षम है इनकी ये Missile. ईरान अधिकारियों का यह भी दावा करा जा रहा है कि इस Missile को लंबी दूरी तक हमला करने के लिए विकसित किया जा सकता है, लेकिन यूरोपीय लोगों के सम्मान में ऐसा नहीं किया गया है। ठीक है, इन्होंने ये भी कहा है कि हम चाहते तो इसको एक लंबी दूरी तक हमला करने के लिए भी विकसित किया जा सकता था, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं करा क्योंकि यूरोपीय लोगों के सम्मान में ऐसा नहीं किया गया इनके द्वारा। ठीक है, ये इनकी तरफ से कहा गया। लेकिन क्वेश्चन निकलकर ये आ रहा है कि ईरान ने अपने इस स्टेटमेंट में ये भी बताया कि उसे America से खतरा है। अरे America को, America से सभी को खतरा है वैसे तो। चलिए ये देखिए यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि भैया ये पहली बार नहीं है जब ईरान ये कह रहा है कि उसने hypersonic missile विकसित करी है। ठीक है, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था नवंबर 2022 में ईरान ने खुलासा करा था कि उसने अपनी पहली hypersonic missile बैलिस्टिक Missile बना लिया है। हालांकि उस समय America विदेश विभाग ने इन दावे को संदेह जताया था। कहीं ना कहीं इनका यह कहना था कि ईरान जो है वो झूठ बोल रहा है। ईरान का कहना है कि उस Missile कार्यक्रम जो था वो देश की रक्षा के लिए आवश्यक है। ईरानी रेवोल्यूशन गार्ड कॉर्प्स के एरोस्पेस डिवीजन के कमांडर हाजिदा ने Missile के बारे में पूरी जानकारी अभी मैंने जो बताया वो देते हुए कहा था कि America का जिक्र करते हुए कहा था कि अगर हम शक्तिशाली बनने में विफल रहते हैं तो दुश्मन ईरान के अंदर युद्ध लगाएगा लाएगा। ठीक है, इनका ये बिल्कुल सही था। जैसे अभी हमको रसिया यूक्रेन का युद्ध देखने को मिला है। भाई रसिया यूक्रेन का युद्ध क्यों हो रहा है? यूक्रेन को जो उकसाने के पीछे का कारण कौन था? America था। America ने यूक्रेन को कहीं ना कहीं तो ये कहा था ना कि हम तुम्हारा साथ देंगे, हम तुम्हें नाटो की पावर दे देंगे, नाटो की सदस्यता खिला देंगे। ठीक है, और जबकि जब रशिया ने आक्रमण करना स्टार्ट करा तो इराक क्या कहते हैं यूक्रेन के बार बार कहने के बाद भी फ्लाइंग जो फ्लाइंग जोन जो होता है वो घोषित नहीं करा गया था। यानी कि कहने का तात्पर्य यही है कि America उकसा तो देता है लेकिन जब बात निभाने की आती है तो कभी नहीं निभाता है। ठीक है, ऐसा हमारे साथ भी हुआ, ऐसी कोई बात नहीं है। ठीक है, तो ये चीज को देखते हुए इन्होंने, इनके जो कमांडर हैं उन्होंने इसी बात का जिक्र करते हुए कहा कि अगर हम शक्तिशाली बनने में विफल रहते हैं तो दुश्मन क्या करेगा? दुश्मन कौन है? America. America क्या करेगा? वो ईरान के अंदर युद्ध लाएगा, किसी भी तरीके से लाए जाए। हमें अपने प्रिय राष्ट्र और देश की सुरक्षा जरूरतों को पूरा करने में सक्षम होने के लिए बहुत सावधान रहना चाहिए, इसीलिए ये इस तरीके की Missile का निर्माण कर रहे हैं। क्लियर? ये इनकी तरफ से कहा गया है। आगे अब इस Missile के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं कि Missile क्या है। तो Missile की जो है 12 से 13 मैक की स्पीड होने का दावा करा जा रहा है, ठीक है। क्या कहा जा रहा है कि इनके द्वारा जो बनाई गई ये जो निर्माण करी गई Missile है ये 12 से 13 मैक की स्पीड वाली है, ठीक है। मध्य पूर्व के अस्थिर होने से America फायदे में रहा है हमेशा। उनका यूक्रेन और ताइवान के हालातों का जिक्र करते हुए कहा कि America ही दुनिया भर में संघर्षों का मूल कारण था, समझ रहे हो। और ये बिल्कुल सही है कि अगर कुछ भी होता है ऐसा नहीं होगा कि America ने उसमें इन्वॉल्व नहीं किया होगा और तभी वो हो रहा है, समझ रहे हैं। चाहे वो रशिया यूक्रेन का युद्ध हो या फिर कोई अदर हो, हमेशा कहीं ना कहीं ये रहता ही है। तो इन्होंने ईरानी Missile कार्यक्रम को धन्यवाद देते हुए कहते हैं कि अब ईरान को जब भी आवश्यकता होगी तब वह America के क्षेत्रीय ठिकानों पर हमला करने में सक्षम है, ठीक है। ईरान अभी तक इस Missile परीक्षण का वीडियो जारी नहीं किया था, लेकिन ईरान का दावा है कि उसकी जो Missile है वो 12 से 13 मैक की यानी कि ध्वनि की गति से 12 से 13 गुना तक पहुंचने में सक्षम है। उन्होंने ये भी बता दिया कि इस Missile किसी भी एयर डिफेंस से बचने में सक्षम है, ठीक है। कोई भी एयर डिफेंस होगा उससे बचने में इनकी ये Missile सक्षम है और America का कोई भी ठिकाने को दागने के लिए, खत्म करने के लिए ये Missile काफी काफी पावरफुल है, ठीक है। और ईरान को सतर्क होने की जरूरत भी है, ठीक है ना। ये चीजें हैं। I hope आप इसको यहां तक समझे होंगे कि ये क्या पूरा मुद्दा चल रहा है। लास्ट का एक पॉइंट और बचता है, अब आता है America. देखिए वैसे तो सर्वश्रेष्ठ कंट्री है America, हर चीज के मामले में आगे है, चाहे हम जीडीपी की बात कर लें, चाहे हम हथियारों की होड़ की बात कर लें, हर चीज में आगे है, ठीक है, उंगली करने में भी आगे है, है ना। लेकिन ईरान के मुकाबले अगर बात करूं America की, तो आप अच्छे से जानते हैं कि पावर में काफी America आगे है। America के पास प्रोटोटाइप हाइपरसोनिक मिसाइलें हैं, प्रोटोटाइप वाली एजीएम एक सौ तिरासी ए पहले से ही इनके पास मौजूद है। इसकी गति 20 मैक से ज्यादा बताई जा रही है, जबकि ईरान के द्वारा बनाई गई जो Missile है वो 12 से 13 है, इनकी 20 मैक से ज्यादा यानी कि ध्वनि की गति से 20 ज्यादा है ना, ज्यादा बताया जा रहा है। इस Missile का रेंज की अगर मैं बात करूं तो 16,000 किलोमीटर तक की है, मतलब 16,000 किलोमीटर तक की रेंज में जाने के लिए सक्षम है और भेद मतलब मारने के लिए सक्षम है।
ये अभी परीक्षण से गुजर रही है, ये भी बताया जा रहा है। आने वाले दिनों में इसे सेना में शामिल किया जाएगा, जा सकता है। ईरानी चीफ है हाजी जादे ने कहा है कि मैं विश, जो है विश्वास व्यक्त करता हूं कि दुश्मन आने वाले कई दशकों में एक समान Missile विकसित करने में भी सक्षम नहीं होगा। कहीं ना कहीं ईरान का ये ओवर कॉन्फिडेंस भी इसको बोल सकते हैं, ठीक है। और इनका ये कहना है कि ये अभी इनके पास 20 मेगा वाली ये Missile का निर्माण कर रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में होगा एक साधारण भी Missile नहीं बना पाएंगे, ठीक है। अब देखने वाली बात है कि इनकी बात सही होती है गलत। ये भी कहा गया कि Missile अब इस्लामिक रेवोल्यूशन गार्ड्स के जो है सशस्त्र गार्ड में शामिल हो चुका है, ये इनकी तरफ से कहा गया है। तो ये था पूरा मुद्दा। I hope आप इसको जाने होंगे क्यों ईरान ने ये Missile का निर्माण करा और America को टारगेट में क्यों रखा, ये मैंने आपको समझा ही दिया, ठीक है, क्योंकि America काफी उंगली जो है करता रहता है ईरान के मुद्दे पे, ठीक। तो I hope आप इस टॉपिक को अच्छे से जाने होंगे, समझे होंगे। उम्मीद करता हूं आप लोगों से। अगर कोई डाउट लगा हो तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपको लगा हो कि मैंने कुछ नहीं समझा है तो वो भी आप मेरे को जो है बॉक्स कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी आप अगर पसंद आई हो वीडियो, समझ आया हो टॉपिक, तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेगा। ऐसे टॉपिक आपके इंटरव्यू के लिए और आपकी नॉलेज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आप UPSC या PCS की तैयारी कर रहे हैं तो, तो इन टॉपिकों को थोड़ा ध्यान से समझा करो ताकि आपको, और अगर आपको लगता है कि और अच्छे से और अच्छे से कुछ हो सकता था इसमें बताना चाहिए था मुझे, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, वहां मैं आपको अगली वीडियो में वो इंप्रूवल आपको जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है। मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching guys, have a nice day, thanks for watching. सुबह की वोकैबुलरी नहीं देखी तो जरूर देखिए। Thank you for watching.